Good afternoon to all of you. My name is Divyanshu Shankar Pandey. So आज हम लोग का टॉपिक है sales management. Sales management एक पार्ट है मार्केटिंग सब्जेक्ट का, और जो भी ट्वेल्थ में कॉमर्स लिए हैं या जो भी आगे आफ्टर ग्रेजुएशन MBA करेंगे या आफ्टर ट्वेल्थ कॉमर्स के बाद मैनेजमेंट फील्ड में जाते हैं, बीकॉम बीबीए जो भी पढ़ाई करने, तो वहाँ उनको एक सब्जेक्ट मिलेगा sales management. ठीक है, तो sales management होता क्या है वो हम लोग समझते हैं आज। तो सेल्स प्लस मैनेजमेंट ये मिलके बना है sales management, जो एक सब्जेक्ट है। तो सेल्स बेसिक क्या, बेसिक मीनिंग क्या होता है सेल्स का, आज हम लोग वो समझते हैं। सेल्स का मीनिंग सीधा होता है द एक्टिविटी और business of selling, the activity और बिजनेस ऑफ सेलिंग प्रोडक्ट्स और सर्विसेज। मतलब जैसे किसी दुकानदार के पास हम लोग जाते हैं, वो क्या है हमारे लिए, वो सेलर है और हम उसके लिए क्या है, बायर है। तो वो कुछ भी सेल करता है, प्रोडक्ट बेचता है या सर्विस वो सेल करता है, तो उसे सेल्स कहते हैं। जहाँ पे बिजनेस का इन्वॉल्विंग हो, मनी का इन्वॉल्विंग हो, उसे सेल्स कहते हैं। जैसे किसी डॉक्टर के पास गए, वो तो क्या हम लोग को सेल करता है, अपना सर्विस सेल करता है। किसी हॉस्पिटल गए, कोई होटल गए, तो वो हमारा सेल कर रहा है, क्या सर्विस सेल कर रहा है। और किसी आ, क्या कहते हैं दुकान के पास गए या किसी रिटेलर के पास गए, मॉल गए, ठीक है, डिपार्टमेंटल स्टोर गए, तो वो हमारा प्रोडक्ट क्या करता है, सेल करता है। ठीक है, तो ये होता है basic meaning of sales. And management क्या होता है, आजकल सभी जानते हैं। मैनेजमेंट का जो जेनरिक टर्म होता है, जनरल टर्म जिसको बोलते हैं, वो होता है getting things done through by other. मतलब जो अपना काम है वो दूसरे से कराना, इनइफेक्टिव और इफिशियंट वे में। जब आप किसी कंपनी में मैनेजर बन जाते हैं या कहीं भी कोई भी पोस्ट पर रहते हैं, तो आप मैनेजमेंट करते हैं। या घर में भी आपके जो फैमिली मेम्बर है वो कहीं ना कहीं अपने घर में भी जो हाउस वाइफ्स होते हैं या मदर होते हैं वो भी मैनेजमेंट करती है। मतलब अपना काम दूसरे से कराती है in effective and efficient way. Effective way मतलब कि हम लोग जो काम है कम से कम समय में उसको पूरा करेंगे। इफिशियंट वे मतलब ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन ऑफ रिसोर्स। आप लोग सब जानते हैं ये रिसोर्स का कमी है हमारे इंडिया में या सभी जगह पूरे वर्ल्ड में रिसोर्स का हर एक चीज़ का कमी है, अब लैक ऑफ स्कार्सिटी हो रहा है रिसोर्स का। तो वहाँ पे क्या इसको ऑप्टिमम यूज करना, मतलब बहुत ज़्यादा मैक्सिमम भी नहीं, बहुत कम भी नहीं, मिनिमम भी नहीं, जितना ज़रूरत है उतना हम लोग रिसोर्स का यूज करेंगे। तो वही चीज़ है इनइफेक्टिव एंड इफिशियंट वे। तो मैनेजमेंट जैसे हम लोग बोलते हैं हिंदी के टर्म्स में हम लोग बोलें कि अपना काम दूसरे से कराना, या हम किसी से भी काम दूसरे से करा रहे हैं, अपने दोस्त से, अपने रिलेटिव से, ठीक है, अपने कलीग से, अपने पीयर ग्रुप से, तो एक तरह का वो मैनेजमेंट ही कर रहे हैं। तो यहाँ भी वही चीज़ होता है सेल्स में कि जब हम लोग मैनेजर्स क्या होता है, सेल कराता है, किसके थ्रू, सेल्स पर्सन के थ्रू, सेल्स फोर्स के थ्रू। तो जैसे हम मैनेजर हैं और आप सेल्स फोर्स हैं, तो हम आपको क्या दिए, सेल्स करने दिए, तो क्या कि एक तरह का हम अपना काम आपसे करा रहे हैं, ठीक है। हमको कंपनी टारगेट दे रही है और हम वो टारगेट आपसे अचीव करा रहे हैं, तो एक यहाँ पे मैनेजमेंट भी इन्वॉल्व हो गया। अब जो आप मार्केट में जाके सेल करिएगा प्रोडक्ट और सर्विसेज, वो हो जाएगा बेसिक मीनिंग ऑफ सेल्स। तो sales management क्या है? Sales management meant all marketing activities including advertising, sales promotion, marketing research, physical distribution, pricing and product and merchandising. अब sales management में क्या है, सभी तरह का एक्टिविटी मार्केटिंग। देखिए मार्केटिंग क्या है, मार्केटिंग के अंदर आता है सेल्स, ठीक है, sales is a part of marketing. तो आगे समझेंगे क्या इसका objectives है, क्या इसको एक्सप्लेन, एक्सप्लेनेशन के साथ समझेंगे। तो यहाँ पे क्या क्या मार्केटिंग एक्टिविटी इन्वॉल्व होता है, एडवर्टाइजिंग। कोई भी प्रोडक्ट भी आप सेल करिएगा तो उसका एडवर्टीजमेंट जरूरी है, आप न्यूज़पेपर में कराइए, टीवी पे कराइए, ठीक है, ऑनलाइन आजकल डिजिटल मार्केटिंग का समय चला तो वहाँ पे आपका एडवर्टाइजिंग होगा, प्रमोशन होगा, वही प्रोडक्ट का प्रमोशन होगा, सेल्स प्रमोशन, मार्केटिंग रिसर्च होगा, मार्केट में जा जा के रिसर्चर सब क्या करते हैं, रिसर्च करते हैं कि ये प्रोडक्ट नीड क्या है मार्केट में, वांट क्या है, उसके हिसाब से प्रोडक्ट को मार्केट में उतारते हैं, प्रोडक्शन करते हैं। फिजिकल डिस्ट्रीब्यूशन, डिस्ट्रीब्यूशन हम लोग का जो प्रोडक्ट्स है, गुड्स एंड सर्विसेज है, मैन्युफैक्चर टू कंज्यूमर तक कैसे पहुंचेगा। प्राइसिंग एंड प्रोडक्ट मर्केंडाइजिंग, क्या उसका प्राइस होगा जो हर एक, हर एक कस्टमर अफोर्डेबल हो उसे खरीद पाए, ठीक है। जैसे जियो आया तो जियो क्या आया, पहले जीरो प्राइस पे आया, वो क्या किया, एक तरह का पहले एडवर्टाइजिंग अपना प्रमोट कर लिया मार्केट में, ठीक है, नीड जान लिया कि जैसे मार्केट रिसर्च का बात करें तो वहाँ पे मार्केट रिसर्च में वो पहले ही जियो अपना लॉन्च करने से पहले तीन चार साल पहले से ही कंपनी वो फॉर्म कर लिया था, मार्केट रिसर्च कर रहा था कि अब ज़रूरत क्या है, तो फोर जी का ज़रूरत था तो नीड पता चला। फिर उसके बाद प्राइसिंग जीरो कर दिया, जिससे वो पूरा पहले अपना मार्केट सेट बना लिया, ठीक है, उसके बाद फिर अपना वो प्राइस सेट किया जिससे वो अफोर्डेबल हो सके। तो वही चीज़ है sales management. अब क्या है, according to the definition committee of American, American Marketing Association A M A, sales management mean the planning, direction, control of personal selling including recruitment, selecting, equipping, assigning, routing, supervising, paying and motivating as this task apply to the personal sales force. अब हम लोग जैसे ट्वेल्थ में कॉमर्स पढ़े होंगे जो भी स्टूडेंट, वो जानते होंगे फाइव स्टेप होता है, फंक्शन होता है मैनेजमेंट का। पहला होता है planning, organising, staffing, directing and last controlling. तो यहाँ पे भी वही चीज़ है। यहाँ पे क्या होता है, पहले प्लानिंग, कैसे how to sell, हम्म, तो कैसे हम लोग पहले प्लानिंग कर लेते हैं, कैसे सेल करेंगे, कब करेंगे, क्या उसका सेटअप होगा, क्या प्रोसेस होगा, फिर हम लोग डायरेक्ट करते हैं अपने पर्सनल सेल्स फोर्स को। फिर then controlling, controlling not means only control कि हम लोग अपने पर्सनल सेल्स को कंट्रोल नहीं, हम लोग यहाँ पे कि देखते हैं डेविएशन निकालते हैं कि हमारा जो अभी का जो सेल्स हुआ या जो हम लोग का पास्ट का सेल्स था उस दोनों के बीच में कितना डिफरेंस आ रहा है, ठीक है। ज़्यादा डिफरेंस आ रहा है तो मतलब कहीं ना कहीं हम लोग लैक कर रहे हैं, कम डिफरेंस आ रहा है अच्छा मार्केट हम लोग प्रॉफिट कर पा रहे हैं। पिछले साल सपोज है हम लोग का हज़ार प्रोडक्ट सेल्स किए थे वन मंथ में, इस साल हम लोग का इस मंथ में हम लोग का ग्यारह सौ प्रोडक्ट, मतलब हम लोग का एक सौ का डिविएशन ज़्यादा आ रहा है, मतलब हम लोग अपने ऑर्गेनाइजेशन को कहीं ना कहीं अप करके आगे ले जा रहे हैं। तो वही चीज़ यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं, प्लानिंग, डायरेक्शन, कंट्रोलिंग करते हैं। पर्सनल सेलिंग, पर्सनल सेलिंग क्या मतलब कि हम लोग जैसे डोर टू डोर सेलिंग हो गया, या हम लोग रिटेलर के पास जाते हैं, या कोई भी सेलर हमारे पास आता है, या कहीं हम लोग मॉल गए, तो एक तरह का पर्सनल सेलिंग है। इंक्लूडिंग हम लोग क्या वहाँ पे रिक्रूटिंग करते हैं सेल्स फोर्स को, मतलब जो सेल्स पर्सन होता है, सेल्स एग्जीक्यूटिव होते हैं, उसको सेलेक्ट करते हैं, उसको रूटीन देते हैं, उसका असाइन करते हैं जॉब कि हाँ ये तुम्हारा जॉब है, इतना तुम्हारा टारगेट रहेगा, ये रूटीन वाइज उसको सुपरवाइज भी करते हैं कि कैसे कैसे तुमको सेल करना है। तो आगे हम बेसिक टर्म सिखाएंगे कि कैसे how to sell anything in market, ठीक है। तो फिर पेइंग उसको उसके हिसाब से पे करते हैं। इन अच्छा सेल्स किया कोई सेल्स पर्सन तो उसको हम इंसेंटिव बोनस भी देते हैं और टाइम टू टाइम उसे मोटिवेट करते हैं कि वो ज़्यादा से ज़्यादा सेल्स करे और हम लोग का ऑर्गेनाइजेशनल का ग्रोथ हो। As this task apply to personal sales force. Personal sales force मतलब सेल्स फोर्स वही जो सेल्स पर्सन होते हैं। जैसे एक कंपनी है उसके अंदर कोई मैनेजर है मीडियम लेवल पे और नीचे ऑपरेशनल लेवल पे सौ सेल्स पर्सन है, तो वो हमारा एक सेल्स फोर्स हो गया जो जहाँ पे हम लोग सबको डायरेक्ट करते हैं सेल्स के लिए। Then objective अब क्या है, मेन objectives, फर्स्ट objectives होता है इसका हमेशा, सेल्स का हमेशा यही objectives होता है रिवेन्यू जनरेशन। रिवेन्यू जनरेशन मतलब ज़्यादा से ज़्यादा सेल करके रिवेन्यू जनरेट करना कंपनी के लिए। क्योंकि कहीं भी चले जाइए, किसी भी ऑर्गेनाइजेशन चले जाइए, आप मैनेजमेंट मार्केटिंग के थ्रू कहीं भी जॉब लेते हैं आगे, तो आपको टारगेट मिलना है। टारगेट इसलिए मिलना है कि कंपनी को रिवेन्यू चाहिए, उसको ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट चाहिए कंपनी को। ये फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट मोटिव होता है कंपनी का, ठीक है। इंक्रीज सेल्स वॉल्यूम, और उनका यही इससे रिलेटेड वही सेल्स वॉल्यूम को इंक्रीज करना है, ठीक है। जैसे सपोज that कि हम लोग को टारगेट है कि वन वीक का वन थाउजेंड प्रोडक्ट सेल करना है, ठीक है, तो वो क्या है हमारा टारगेट है, तो वो चाहते हैं उतना तो सेल हो ही हो, मिनिमम टू मिनिमम।
लेकिन उसके जो सेल्स पर्सन को भी क्या कहते हैं, मोटिवेट करते हैं कि और आप सेल करिए, ज़्यादा से ज़्यादा आप मार्केट में सेल्स करिए। तो मतलब सेल्स वॉल्यूम जो जो टारगेट होता है उसको ज़्यादा से ज़्यादा इंक्रीज करिए और अचीव करिए। सस्टेन प्रॉफिट, ये चीज़, हाँ, ये ये भी एक objectives है। मतलब क्या है, रिवेन्यू जनरेशन, मतलब जैसे आगे हम लोग पढ़े प्रॉफिट रिवेन्यू तो हम लोग जनरेट करेंगे ही करेंगे, लेकिन ऐसा नहीं है कि ये 2019 में प्रॉफिट जनरेट अच्छा कर लिए, रेवेन्यू अच्छा जनरेट कर लिए, फिर 2020 में जाके डाउन हो गया हम लोग का प्रॉफिट, ऐसा नहीं होना चाहिए। हम लोग का जो प्रॉफिट है सस्टेन होना चाहिए, ठीक है, कंटिन्यूसली वे में वो चलते रहना चाहिए, प्रॉफिट अप होना होना ही चाहिए। ऑर्गेनाइजेशनल ग्रोथ ऑटोमेटिक, आप जब ज़्यादा से ज़्यादा सेल्स करेंगे, ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट आप मार्केट में कंपनी को देंगे मार्केट से लाके, तो खुद कंपनी क्या करेगी, ग्रो करेगी। जब ग्रो कैसे करेगी, जब ज़्यादा सेल्स होगा, मतलब मतलब मार्केट में आपका प्रोडक्ट का डिमांड बढ़ रहा है, इंक्रीज हो रहा है, तो डिमांड इंक्रीज होगा तो प्रोडक्शन इंक्रीज होगा, प्रोडक्शन इंक्रीज होगा तो लेबर भी लेबर भी आपका इंक्रीज होगा प्रोडक्शन के लिए, लेबर भी हायर होंगे कंपनी के तरफ, और ऐसे हम लोग का इकोनॉमिक का भी ग्रोथ होगा, जीडीपी भी बढ़ेगा, जिससे हम लोग का ऑटोमेटिक एज वेल एज हम लोग का ऑर्गेनाइजेशन का भी ग्रोथ होगा। मार्केट लीडरशिप, अब देख लीजिए जैसे जियो टेलीकम्युनिकेशन में अपना एक मार्केट लीडर बन गया था, अब अब इस समय एयरटेल भी उसे टक्कर दे रहे हैं, लेकिन पहले क्या था, दो तीन साल पहले जियो मार्केट लीडर बन गया था, रिलायंस भी अभी अपने इंडिया में मार्केट लीडर है स्टील में, पेट्रोलियम में। एंड जैसे टाटा टाटा भी है अपना कंसल्टेंसी में एंड ऑल्सो स्टील में, ये भी एक अपने लीडर मार्केट में बना हुआ है, क्योंकि इसका एक ब्रांड वैल्यू बन गया है, इसका पोजीशनिंग हो गया इसके प्रोडक्ट एंड सर्विसेज का, तो सेल्स भी इसके ज़्यादा होने लगे और डे टू डे इनका सेल्स इंक्रीज हो ही रहा है, तो मार्केट में अपना लीडरशिप बना के रखें। कन्वर्टिंग प्रोस्पेक्ट टू कस्टमर, ये बेसिक पॉइंट है सेल्स का। प्रोस्पेक्ट क्या है, जैसे आप किसी रिटेलर के पास या शॉप के पास जाते हैं, कोई प्रोडक्ट या इलेक्ट्रॉनिक्स सामान आप खरीदने जाते हैं, गैजेट, तो आप उस समय रिटेलर सेलर के लिए क्या है, प्रोस्पेक्ट है, ठीक है। वो प्रोस्पेक्ट को क्या करते हैं, कन्वर्ट करते हैं सस्पेक्ट में, मतलब कस्टमर में, ठीक है। जैसे आप गए किसी में तो आपको वो इन्फ्लुएंस करेंगे, कन्विंस करेंगे कि सर ये अच्छा प्रोडक्ट है, ये ले लीजिए, वो आपके लिए, वो उनके लिए आप क्या है, प्रोस्पेक्ट, उसको फिर कन्वर्ट कर देते हैं सस्पेक्ट में, सस्पेक्ट मतलब कस्टमर में, और फिर वो जाके परचेज कर लेता है। ये बेसिक objectives है, मोटिवेट द सेल्स पर। ये सब ऊपर जितना हम लोग पॉइंट्स पढ़े, जन revenue generation, sales volume, sustain profit, organisational growth, ये सब क्या था, ये सब सब डिपेंड है सेल्स पर्सन पे, सेल्स फोर्स पे। तो आपका सबसे फॉरमोस्ट objectives होगा कि आप सेल्स फोर्स को मोटिवेट करते रहिए। मोटिवेट कैसे? उसको मॉनेटरी पैकेज भी इंसेंटिव दीजिए, नॉन मॉनेटरी भी उसको इंसे मतलब ये दीजिए, क्या कहते हैं, बेनिफिट्स दीजिए। जैसे मॉनेटरी क्या, उसको पर्क्स दीजिए, उसको बोनस दीजिए, दिवाली बोनस, दुर्गा पूजा बोनस, या उस जितना सेल्स कर रहा है वो टारगेट को भी अचीव कर रहा है, देन टारगेट को भी वो सरपास कर जा रहा है, तो उस पर भी उसको बोनस दीजिए, जिससे वो मोटिवेट होगा और ज़्यादा से ज़्यादा सेल्स करने का कोशिश करेगा। और नॉन मॉनेटरी मतलब उसको कहीं इंटरनेशनल डोमेस्टिक टूर पैकेज दे दीजिए, जिससे वो फैमिली के साथ घूम सके, टाइम स्पेंड कर सके और फिर उसके बाद सेल्स में लग जाए। तो ये बेसिक objectives है। अब बेसिक चीज़ है से how to sell anything. कहीं भी चले जाइए मार्केट में, किसी भी फील्ड में चले जाइए, कहीं ना कहीं आपको कुछ ना कुछ बेचना ही होता है। अब बैंक में भी आपका सरकारी जॉब, गवर्नमेंट जॉब लग जाता है तो आपको वहाँ भी टारगेट मिलेगा कि आपको लोन इतना पास करना है। आप मार्केटिंग फील्ड में भी चले जाइए, आप कोई भी फील्ड में चले जाइए, सब जगह आपको टारगेट मिलेगा। तो बेसिक सेल्स का क्या स्टेप है, ठीक है, कैसे अपने प्रोडक्ट सर्विस को बेचें। तो पहला है consider yourself as a consultant not a seller. अब कहीं भी सेल्स मतलब क्या होता है ना, किसी सेलर के पास जाइएगा ना तो वो आपको ये नहीं बोलेगा कि हम क्या बेच, how may I how may I help you, वो पूछता है कि हम आपका कैसे हेल्प करें। तो मतलब आप कंसल्टेंट के जैसा अपने आप को कंसिडर करिए। आप किसी के पास जा रहे हैं सामान बेचने तो ये मत समझिए हम सेलर हैं, आप समझिए कि हम कंसल्टेंट, हम उसकी हेल्प करने जा रहे हैं, ठीक है। सेल्स का यही बेसिक मीनिंग, आप समझ जाइएगा कि हम सामने वाला का हेल्प करने जा रहे हैं। जैसे नेटवर्क मार्केटिंग, नेटवर्क मार्केटिंग भी एमएलएम जिसको बोलते हैं, मल्टी लेवल मार्केटिंग, ये बहुत बड़ा इंडस्ट्री है और यहीं पे सबसे बड़ा इन्वॉल्वमेंट होता है सेल्स का और पर्सनल सेलिंग का। तो उसको भी आप बेसिक जानिएगा तो यहीं से स्टार्ट होगा कि अपने आप को कंसल्टेंट समझिए, सेलर मत समझिए। किसी के पास आप जा रहे हैं, जैसे हम ही आपके पास आ रहे हैं तो हम अपने आप को कंसल्टेंट समझ के आ रहे हैं कि हम आपका हमें हेल्प करने जा रहे हैं, ना कि आपका सेल करने जा रहे हैं। हम आपका हेल्प कर रहे हैं, आपका कोई भी नीड है, वांट है, उसको हम पहले जानेंगे और उसके बाद आपको हेल्प करेंगे। फिर दूसरा क्या, focus on relationship not sales. अब क्या, आप कहीं भी देखिएगा, आप अच्छे अच्छे मॉल में चले जाइएगा और कहीं भी अच्छे जगह चले जाइएगा जहां आपको परचेज करना है, तो वहाँ पे एक रिलेशनशिप वो बिल्ड करते हैं। या कोई भी लोकल किराना स्टोर में जाइएगा तो सामने से कोई भी टप रहा है तो उनको, जैसे कोई पांडे है तो पांडे जी कैसे हैं, शर्मा जी कैसे हैं, तो उससे क्या वो रिलेशनशिप बिल्ड करते हैं जिससे वो उनका प्रोडक्ट ही उन्हीं से आके खरीदे, ठीक है। तो वहाँ पे आपको क्या करना है, रिलेशनशिप बिल्ड करना है, उनके बारे उनका जनरल चीज़ जानना है, उनका बैकग्राउंड जानना है, उनका क्या नीड है, क्या वांट है, उनको समझाना, उनको हेल्प करना, हाँ सर ऐसे ऐसे हो सकता है, ठीक है। फिर जो आपका मेन प्रोडक्ट है वहाँ पे आप उसको पिच करिएगा। लास्ट में क्या है, पॉज बिफोर रिप्लाइंग।
पाउज भी, अब कोई कोई सेलर क्या होता है, वो पहले तो ठीक है सुन लेता है, रिलेशनशिप भी बिल्ड कर लेता है, एज ए कंसल्टेंट भी अपने आप को समझ के चले जाता है। लेकिन क्या होता है जब कस्टमर बोलने लगता है तो उसको रोक के फिर अपना स्टार्ट कर देता है रिप्लाई करना। वैसा नहीं, मतलब तुरंत तुरंत प्रॉम्प्ट नहीं करना, मतलब पाउज हो जाइए, पहले कस्टमर का अच्छे से सुनिए बात, वो क्या कहना चाह रहा है, ठीक है, क्या वो बोलना चाह रहा है, क्या वो हमसे मांग रहा है, क्या उसका नीड है, क्या वो हमसे हेल्प करना, हेल्प लेना चाह रहा है, ठीक है। तो उसको पहले अपने आप को पाउज करके रखिए, जब वो पूरे तरीके से अपने से एक्सप्लेनेशन दे देगा तब आप रिप्लाई दीजिए कि आपका ये प्रॉब्लम के लिए ये सॉल्यूशन है और ये सॉल्यूशन मेरे प्रोडक्ट एंड सर्विसेज के द्वारा ही जा सकता है। तो ये बेसिक सब चीज़ था, how to sell anything, this objective and introduction of sales management. Thank you very much.